नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को स्वागत है आपका आज की वीडियो में प्रोडकास्ट इंजिनियरिंग कंसल्टेंस इंडिया लिमिटिट की तरब से वेकेंसी की नॉटिफिकेशन निकाली गई है जिसके बारे में आज आपको मैं जानकारी दूँगा ये जो वेकेंसी है टोटल 13 पोस्टों के उपन निकाली गई है आगे मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी पोस्ट के अंदर क्या एजुकेशन कौलिफिकेशन मांगी है और आपका क्या सेलेक्शन प्रोसेस रहेगा देखते है पहले चौती पोस्ट चौती जो इसके अंदर पोस्ट है ये है लैब अटेंडन की ग्रेट टू की ये पोस्ट है इसके अंदर टोटल 41 वेकेंसी निकाली गई है आप देख सकते है कौन-कौन सी कैटेगरी के अंदर कितनी वेकेंसी निकाली गई है अगर आप इस post पे apply करना चाहते है तो आपने 10 plus to pass का रख्य होनी चाहिए science subject के साथ उसी के साथ में आपने डिपलोमा करा होना चाहिए medical lab technology के अंदर तब आप eligible रहेंगे lab attendant की post पे apply करने के लिए age limit की बात करें तो 18-27 साल तक के candidate इस post पे apply कर सकेंगे और साथी में इसके अंदर age election भी दिया गया है pay scale की बात करें तो इसके अंदर आपका जो pay scale रहेगा वो 17,000 से 303 रुपे तक का आपका इसके अंदर pay scale रहेगा बात करते हैं अगली post के बारे में तो अगली जो इसके अंदर post है वो है lab technician की total एक vacancies post के उपर निकाली गई है जो की unreserved category के लिए है अगर आप इस post पे apply करना चाहते है तो आपने 10 plus to pass का रख्यों होनी चाहिए science subject के साथ उसी के साथ में आपने diploma करा होना चाहिए medical lab technology के अंदर तब आप eligible रहेंगे इस post पे apply करने के लिए और इसके अंदर आपका जो pay scale रहेगा वो 27,250 रुपे तक का आपका इसके अंदर pay scale रहेगा और 21 से 30 साल तक के जो भी candidate है वो eligible रहेंगे lab technician की post पे apply करने के लिए बात करते हैं अगली post के बारे में तो अगली जो इसके अंदर post है वो है pharmacist की grade 2 की ये post है तोटल 8 vacancy इस post के उपर निकाली गई है अगर आप इस post पे apply करना चाहते है तो आपने diploma करा होना चाहिए pharmacy में किसी भी रिकोजनाइस यूनिवर्सिटी या institution से जो की register होना चाहिए pharmacist act 1948 के अंडर में तब आप eligible रहेंगे pharmacist की post पे apply करने के लिए pay scale की बात करें तो इसके अंदर आपका जो pay scale रहेगा वो 27,250 रुपे तक का आपका इसके अंदर pay scale रहेगा और 18-30 साल तक के जो भी candidate है वो eligible रहेंगे इस post पे apply करने के लिए बात करते हैं अगली post के बारे में तो अगली जो इसके अंदर post है यह है जूनियर इसकेल इस्टैनों की हिंदी इस्टैनों की यह post है अगर आप इस पे apply करना चाहते तो आपने बारवी class pass का रख्य होनी चाहिए उसी के साथ में हिंदी शॉट हैंड के अंदर आपकी speed 64 word per minute और साती के अंदर आपको transcription आनी चाहिए जिसके अंदर आपकी जो speed है वो 11 word per minute तक की होनी चाहिए तब आप eligible रहेंगे हिंदी इस्टैनों की post पे apply करने के लिए टोटल एक vacancies post के उपन निकाली गई है जो की underage of category के लिए है और 21 से 30 साल तक के candidate इस post पे apply कर सकेंगे और इसके अंदर आपका जो pay scale रहेगा वो 23,550 रुपे तक का आपका इसके अंदर pay scale रहेगा ऐसी आप चेक कर सकते है अधर पोस्टों के लिए भी यह जो vacancy है इसकी notification का जो pdf है वो मैंने आपको description में दे रखा है और यह जो इनके दुआरा vacancy निकाली गई है यह contract basis के उपन निकाली गई है इसके अंदर जो आपकी work की location रहेगी वो All India Institute of Medical Science बोपाल के आपकी इसके अंदर location रहेगी आगे बात करते हैं आपके selection process के बारे में तो इसके अंदर आपका जो selection होगा उसके अंदर आपका computer based test लिया जाएगा जिसके अंदर आपका जो syllabus रहेगा English language, Hindi language, Math, Logical reasoning, GK, GA यहां से आपसे question put up किये जाएगे total आपसे 90 question put up किये जाएगे जो की MCQ type होंगे आपके जो paper की language रहेगी वो दो रहेगी English और Hindi कोई भी एक आप language चूज करके आपका exam दे सकेंगे और आपकी जो duration रहेगी paper करने की वो 90 minute की रहेगी अगर आप इसको qualify कर जाएगे उसके बाद आपका skill test होगा तो यह आपका इसके अंदर selection process रहेगा और आपके selection से related जो भी update है वो या तो इनकी official website पे नहीं तो आपको email के माध्यम से update दे दिया जाएगा तो आप इस vacancy को apply करते हैं तो समय समय पर इनकी official website पे और अपने email पे visit करके चेक करते रहे आगे बात करते है application fees के बाद चो भी candidate under reserved और lovely category अंदर आते हैं उनको 830 रुपए application fees की payment करनी होगी और जो candidate SC, ST, PWD या EWS category के अंदर आते हैं उनको 600 रुपए application fees की payment करनी होगी और साथ ही में उनको जो bank то लगते उसकी payment करनी होगी तो आपको जो ये application fees की payment करनी है ये आपको online करनी है जब आप इस vacancy को apply करेंगे तब आगे बात करते है इस vacancy को apply कैसे करना है इस vacancy को आपको online apply करने के जो link है वो मिन आपको description में दे रखा है simply आपको description में जाके इनकी official website पर visit करना है first आपको आपके email या phone number के माधियम से registration करना है and then आपको login करके इस vacancy को online apply करना है और इस vacancy को online apply करने की जो last date है वो है 22 February 2021 की तो आपको 22 February 2021 से पहले पहले इस vacancy को online apply करना है अगर आप eligible है इस vacancy को apply करने के लिए उससे पहले एक बार आप इसकी notification को अच्छे से read कर ले notification का जो link है वो मैंने आपको description में दे रखा है और अगर आपका इस vacancy से related कोई भी question या doubt है तो आप मुझसे नीचे comment में पूछ सकते है और ऐसे ही government और private jobs की detail time to time जनने के लिए इस channel को subscribe करें Thank you so much